गोवा में परियाटन उद्ध्यों के साथ साथ मचली उत्पादन भी भहु सारे लोगों का उपजिविका का साधन बन चुका है खास करके समंदर के किनारे पर जो पागी समुदाय के लोग रहते हैं वो इन से जुड़े हुए है पर इन दिनों में जो वातावरण में बद्राव हो चुका है इसके कारण इन समुदाय को भहु सारे कठिनाईयों से गुजारना पड़ रहा है जैसे कि समंदर के लहरों में बढ़ता हुआ पानी समंदर के लहरों में जो परिवर्तन होता है उसकी जानकारी समय पर मचवारों को नहीं मिल पाती जा थे फ्र neighborhoods परे खाल आमचै सी प्रम पोदिए खाला को अवright खाल ही तुम्यदर को चलिशता है अंदर क कहांसिता है normally फन्समाद समय प्रोब्लेम चेलिये फैट्म मारा होतारखिफ़ लें सुन्या में आएली थोड़े उदक भल्ले पुण हम लौस रांग ना लौस रांग ना अधिजी प्रस्ति दिस्टी जाले हम जालां गेली वोडी फुटले कुप मुट्रास आले हम तो आजये रिकोर्णमेंट्स आता ला तुमका गोर्मेंटान कितले पर अनले हल्प दिव जीुटाशे जिल्डय जिलंडे मात जिला – कितले परसमी के ? दिव जाले के ? कekनी जिय्या आमका जिला आंकतवन केुटा आपे हम påवुट्पूर सेटले मंनी कितले नाथ मात prob illustrations मैं ये वीडियो माध्यम से हमारे सरकार के Science, Technology and Environment Department को ये कहना चाहता हूं कि समंदर में होने वाले हलचल की जानकारी लोगों को समय पर मिले ताकि लोग अपने सामान की रक्षा कर सके इंडिया अनड के लिए मैं देविदस गाउं कर कानकोणा गोवा से